आज हम बात करेंगे M.D.U के एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर के बारे में M.D.U राउस्टक B.S.C. पास्टोर के जित सेशन 17-18 सेशन हमारे अभी जो फिलहाल जो पेपर स्ट्रक्चर है वो मैं बता रहा हूँ सेशन में टांसीज तो नहीं है चेंज हो जागा लेकिन फिर भी जाता है तो नेक्स वीडियो में या अपना सब्सक्रिप्सान बॉक्स में या कमेंट करके हम आपको बता देंगे हमारे यहां पर ओवरल जो complete physics का structure है उसको हमने चार पेपर हमाब आटा हुआ है दो theory paper है एक practical है और एक internal assessment है theory paper 1, theory paper 2, practical paper 3 and internal assessment maximum marks, minimum marks अब मैं यह table complete कर देखा हूँ, theory paper फिलाल हमारा theory paper 45 marks का होता है पर्स पेपर भी और सेकंड पेपर भी है दोनों paper 45-45 marks के होते हैं, practical हमारा 40 marks का होता है प्लस, जो internal assessment है, वो 20 marks का यह maximum marks है, इन में minimum हमें कितने marks लेने जिससे की हम पास हो जाएं उसके लिए theory में, फिलाल individual theory में पास होना जबूभी नहीं है दोनों paper में मिला के पास होना है, दोनों 45-45, 90 marks का हो गया 90 का 40% marks लेने हैं हमें पास होने के लिए, 45 हो गया इसका 36 marks, यानि theory में पास होने के लिए, 36 नमबर चाहिए हमें, 36 marks, practical 40 marks का है, इसका 40% चाहिए हमें, 16 marks, और internal assessment है, 20 marks का, इसका 40% चाहिए हमें, 8 marks, यह हमारा minimum past criteria है, individual आपको इन तीनों section में पास होना जरूरी है, ऐसे समझें, इस section में, इस section में, और इस section में, यानि इन तीनों sections में अलग-अलग पास होना जरूरी है, otherwise आप किसी भी एक में repeat आती है, तो यह जरूरी नहीं है कि आपको तीनों section देने पड़ेगे, सबोज किसी बच्चे की theory में repeat है, theory में 36 से कम 35 marks हैं, लेकिन यहां आपके 16 से ज्यादा है, यहां आपके 8 से ज्यादा है, तो आपको यह theory paper ही देना है, दुबारा ना तो internal assessment की और repeat करना है, ना ही practical examination repeat होगा, और अगर आपका theory में 36 plus marks हैं, और practical में 12 से कम दिये हैं, या absent दिया है, तो practical का procedure क्या है, कि आपको दुबारा जब practical का reappear भरना है, और दूसरे college में या अपने college में जब practical होगा, तब उस time इसका reappear का practical exam देना पुड़ेगा, इधर internal assessment, जो college से लगा के जाते हैं, यानि जो professors आपको class ले रहे हैं college में, वो आपके marks लगा के बेज़ते हैं, it absent भी जा सकती है, अगर किसी बच्चे का regular performance नहीं है, या by the way teacher mistakes भी हो सकती है, ये college से दुबारा marks जा सकते हैं, इसमें 8 से उपर है, कोई problem नहीं है, अगर इसमें 8 से जादा है, तो ये marks भी दुबारा रहे, इंप्रूब हो जा दे, thank you